वेलकम बैक टू या माई स्पिरिच्वल चैनल आज जैसे आप लोग देख रहे हैं कि थामनेल में क्या लिखा हुआ है आज हम इसी के बारे में बात करना चाहते हैं आप लोग को यह जानके खुशी होगी कि स्पिरिच्वली हम मतलब हम लेडीज या गर्ल्स स्पिरिच्वली एमसी के टाइम या पीरियेट के दिनों में इतने पावर्फुल होते हैं इतने अच्छे मैनिफेस्टिंग पावर हम में होती है कि हम उस समय जो भी दिल से बोल दे चाहे वो आश्रीबाद हो या अविशाप हो वो बिलकुल मैनिफेस्ट हो जाता है सच हो ज मूर्श स्व vine सोते हैं जिसके वज़य से हमएं हमारे αंदर चिर्चिरापन भी रहता है पर हम अगर पॉजिटिव रहे पॉजिटिव रहने की कोशिश करे और इस शमय को पॉजटिवीटी को हम योटिलाइज करने की कोशिश करे तो हम हमारे खुद के विशस तो पूरा क साथ ही साथ अगर हम दिल से किसी को भी कुछ दूआ दे किसी को भी आशिवात दे तो उनकी विश्श को फुल्फिल कर सकते हैं हमें इतनी पावर होती है इस समय तो ये भी ध्यान रखियेगा कि आपको अगर इस समय किसी कारण से गुस्सा भी आता है हो जाता है तो ऐसा हमें ध्यान रखना है और हमें खुद के लिए और दूसरों के लिए बहुत अच्छा-च्छा सोचना है पॉजिटिव सोचना है और एक बात मैं एक और बताना चाहती हूं जो अगर आप किसी और को खुश देखना चाहते हैं किसी और के विश्ख प्रेस्टेशन भी पूरे होते हैं तो आप यह भी करके देख सकते हैं इन दिनों मतलब प्रियेट के टाइम अगर किसी और के विश्ख को दिल से आप पूरे होने पूरा होने के लिए भगवान से प्रे करें इश्वर से या आपके जो भी आराध्या हैं उनसे प्रे करें तो उनकी विश्ख तो पूरी होगी ही साथ ही साथ बीना मांगे बीना बोले ही आपका भी कोई एक विश्ख जरूर भगवान पूरा करेंगे जो हमारे सुप्रीम पावर है बहुत दयालू है वो दूसरों के खुशी में खुश होने वाले लोगों को हमेशा खुश रखते तो यह बात बिल्कुल धियान रखिये और खुद एक बहुत अच्छा से बनने के लिए गुड ऑनिफेस्टर बनने के लिए रही की सीखिए रही की सीखने से आपके हर एक प्रॉब्लम का हल आपके पास होगा आपके हातों में होगा क्योंकि महाजागतिक शक्ति रेकी हमारे हाथों से ही फ्लो होती है और विभिन चक्राज के द्वारा हम अपने अपने प्रॉब्लम्स को बहुत इजीली सॉल्व कर सकते हैं तो रेकी सीखिए खुद पॉजिटिव रहिए अपने सारे प्रॉब्लम्स को हील कीजिए अपने फैमिली मेंबर्स के हर एक प्रॉब्लम को आप खुद ब्लॉड रिलेटेड जो भी फैमिली मेंबर्स हैं उनको प्रॉब्लम्स को आप खुद हील कर सकते हैं और बहुत ही आपके पीरियर्स के टाइम, पीरियर्स के दिनों को यूटिलाइज कीजिए, सब को आशिवाद दे के, खुद अपने लिए अच्छा विश मैनिफेस्ट करके, स्टे ब्लेस्ट, थैंक यू.